असलाम लेकूम और वेलकम बाक टू मैं चैनल उमीद करते हैं कि आप सब ठीक ठाक होंगे बिल्कु खड़ियत से होंगे मेरा व्लॉग का टैटल देखके आपको बता चल गया होगा कि मैं जा रही हो पाकिस्तान फाइनली फाइनली आफ्टर वन एर तो जी जनाद मैं सबसे पहले यह हम आपको दिखा रही हूं यह हीथरो एरपोर्ट है और जो है मेरी फ्लाइट की टाइमिंग्स अरांड क्या थी पता नहीं आपको अर्ली नहीं तो मैं साड़े पांच बज़े ही ही तरो पहुंच लिए ती चार विंटे पहले तो मैं क्यों ना मैं यही नाश्ता करनों अपना क्या के मेरे डर्टर्स भी नहीं किया तो यहां से मैंने कॉस्टर से कॉफी ली एंड ड़ी संड़िच और व जाए पर जूटी फ्री होते हैं मेंस यह तो पे टेक्स और नहीं बब के वेट में काउंट होते हैं और सेकंडली कि मैं फरस्ट टाइम इत्धाद में ट्रावल करी हूं तो देखते हैं कि कैसी रहीगी इत्धाद एरवेज हमारे लिए पहले मैं हूँ आइधिक जी आइच जी आइच वेट सोड़ी ही देर में उपन होने वाले थे और फाइनली हमारे गेचें पर ओपन हुए बोरिंग स्टार्ट हुई और हम अपनी चीज की तरफ चलते हैं मुझे लगदा था कि मुझे लिए मुझे में ली में ली में ली जी तो मुझे बहुती बड़ी लगती इसके मुझे लग रहा है कि Emirates की अच्छी नहीं थी लेकिन इतिहाद की सीट वोर्ट फिलाल खेर यहां पर हमें खाना मिला और यह जो आपको देख रहा है यह हमारा पहला लंच था जो हमें मिला थिकें इसके अंडर दिजर्ट बहुत ही अच्छा थे दिजर्ट बहुती पहले ज़ता है और यहाँ से मेने राइट यहे हम इन उचिकegen शिली ट्राइब और उसके बाद में ने डिजर्ट राइ किया चिकन चिली ड्राइब और अराउंड आम तैन में से आइकन से के 7 देन्या है और पॉर्शन साइज बहुत सोता था इस कंपेर तो थी एमिरेक्स और तर्केशियर नाइज फिर भर इसके बाद हमारे ताइम हम जो बहुत ही कोई ब आई डिजिए पर तो बाद जो और आगे शूकले नहीं चोक्लेट मूश में चाले जो साइस साइस के बाद में आपईब की किसमों पैक्सान कराची और ये उसके अंधर मनाजर थे पहां पर यहां पर दुबारा हमें एक और डिनर देया गया रगया और दूस्ते हैं इन ब it was again a haryali chicken wrap which was you can say better ठीक है और फिर उसके बाद ये कुछ मिठाईया थी जो बहुत ही टीस्ट लेस थी इतिहाल प्लीज अपने खाने को थोड़ा सा अबड़ेट कर लें and then I just got the chicken wrap जो मुझे अच्छा नग रहा था ता मैंने वो ट्राइ किया और मिठाईयों को मैंने बिल्कुल ही साइट पर रख दिया and I was just waiting कि मैं जल्दी से जल्दी लांड करूं to meet my parents वैसे overall the experience was good because क्यों कि मैं बहुत खुश थी पाकसान जाने के लिए तो मैंने इतिहाद के experience जो थोड़ा साइट पर रखा लेकिन लेकिन if you guys want to travel on a long flight तो I think कि आप इतिहाद बिल्कुल भी choose नहीं करियेगा I don't know people like it बत मुझे इतिहाद बिल्कुल भी पसंद नहीं आई तो finally Pakistan आ गया है and I landed in कराची उमीदे कि आपको आज के मेरी वीडियो पसंद आई होगी कॉमें सेक्शन में जरूर बिताइएगा तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा अल्हाफिस